हेलो बच्चों, JEE Mains 2022 day 1 session 1 का जो पेपर है उसके फिजिकल इनऑर्गेनिक के अब हम कुछ और क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं जो हमने मेमोरी बेस पे कलेक्ट करे हुए हैं स्टूडेंट से। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। इस सवाल के अंदर उन्होंने केमिकल इक्विलिब्रियम का रिएक्शन दिया हुआ है और हमें एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश करने के लिए बोली हुई है किस चीज के बीच में, केपी, पी और अल्फा के बीच में। अल्फा क्या होगा? Alpha is actually the degree of dissociation. P जो है that is the equilibrium pressure. P हम कौन सा प्रेशर बोल रहे हैं, तो this is simply going to be the equilibrium pressure. ठीक है, अब देखिए इसका एक्सप्रेशन किस तरीके से जनरेट किया जा सकता है वो देखते हैं। ठीक है, ईमानदारी से अगर हम देखें तो हमको क्वेश्चन को इस तरीके से सॉल्व करना चाहिए था। ये देखिए क्या दिया हुआ है, रिएक्शन दिया हुआ है। मैंने इनिशियल मोल्स अज्यूम कर लिए हैं, these are the moles initially. I मतलब इनिशियल मोल्स हो जाएंगे। देखिए रिएक्टेंट का एक मोल अज्यूम कर लिया, प्रोडक्ट के इनिशियली जीरो मोल्स मान लिए। देन क्या होकर आएगा, रिएक्टेंट थोड़ा सा डिसोसिएट करेगा और इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश होकर आ जाएगा। अगर ऐसी सिचुएशन है तो देखिए मोल्स एट इक्विलिब्रियम कितने होंगे। मोल्स एट इक्विलिब्रियम मैंने लिख दिए हैं, अल्फा अमाउंट को डिसोसिएट करवा दिया है। तो व्हाट इज दिस, ए में से ए अल्फा डिसोसिएट हो गया। स्टोइचियोमेट्रिकली हम देखते हैं कि इसके इतने मोल अगर हैं इक्विलिब्रियम पे तो इसके इतने और इसके इतने बनकर आ जाएंगे। अब यहां से मेरे को क्या करना है, मेरे को केपी का एक्सप्रेशन निकालना है। केपी के एक्सप्रेशन में क्या होएगा, पार्शियल प्रेशर्स आएंगे। पार्शियल प्रेशर्स के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, मोल फ्रैक्शन निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो देखिए उसके लिए मैंने सबसे पहले क्या कर लिया, टोटल मोल्स एट इक्विलिब्रियम निकाल लिए। कैसे, ये जो इक्विलिब्रियम के मोल्स हैं इन सबको जोड़ दिया, टोटल मोल्स एट इक्विलिब्रियम आ गए। अब हमने क्या कर दिया है, केपी के एक्सप्रेशन में हमने वैल्यूज पुट करना स्टार्ट कर दिया है। क्या क्या वैल्यूज पुट करी होंगी, तो हमने एक एक स्पीशी का जो पार्शियल प्रेशर है वो यहां पे हमने पुट कर दिया। फाइनली सॉल्व करें तो जो केपी का एक्सप्रेशन आता है वो एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड सा ऐसा कुछ एक्सप्रेशन आ जाता है। ठीक है, अब हमें एग्जैक्टली नहीं पता कि जेईई मेंस ने क्या पूछा था, क्या एक्सप्रेशंस वो लोग चाहते थे, पर अच्छी बात यह है कि उन्होंने जो ऑप्शंस दे रखे थे उन ऑप्शंस के अंदर there was only one option जिसके अंदर पी की पावर क्या दी हुई थी, हाफ। अब अगर आप अप्रोक्सीमेट करके रिलेशन निकालें तो भी वहां पी की पावर हाफ आ रही है। अगर आप ओरिजिनल एक्सप्रेशन को देखें तो वहां पे भी पी की पावर क्या आ रही है, हाफ के बराबर ही निकल कर आ रही है। ठीक है, इनफैक्ट पी की पावर जो हाफ है ये तो आप शायद यहां से भी देख सकते थे। एक बार देखिए रिएक्शन के अंदर क्या होने वाला है। हमको पता है जब हम इसका पार्शियल प्रेशर लिखेंगे तो what will be there, mole fraction आएगा इनटू टोटल प्रेशर आएगा। ऐसे यहां पे भी मोल फ्रैक्शन आएगा इनटू टोटल प्रेशर आएगा। और यहां अगर मैं एक्सप्रेशन लिखूंगा तो क्या आएगा बताइए, मोल फ्रैक्शन मान लीजिए एक्स डबल डैश और इनटू टोटल प्रेशर। लेकिन जब इसको एक्सप्रेशन में लिखेंगे तो आपको पता है एक्सप्रेशन में इसकी पावर हाफ आएगी।
अब बताइए अगर इसकी पावर हाफ आ रही है तो क्या आपको लगता है रेशो लेने पे P से P तो कैंसिल ही हो जाएगा? तो सीधा रिएक्शन को देख के बोला जा सकता था कि जो केपी का एक्सप्रेशन आएगा उसके अंदर P की पावर हाफ आएगी। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी, हम सीधा बोल सकते थे कि केपी का वो एक्सप्रेशन सही होएगा जिसमें P की पावर कैसी आनी चाहिए, हाफ पावर आनी चाहिए। केमिकल इक्विलिब्रियम चैप्टर का यह क्वेश्चन है, क्लास 11 फिजिकल Chemistry. ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। इस सवाल के अंदर देखिए मेटलर्जी चैप्टर से ये क्वेश्चन है। हम कई बार बच्चों को ओर्स याद करने को बोलते हैं, ये उन्हीं ओर्स के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। चार ओर्स आपको दिए हुए हैं, सामने उनके फॉर्मूले लिख के दिए हुए हैं। हमसे पूछा गया है कौन सा वाला ओर किस फॉर्मूले के साथ मैच करेगा। ठीक है, देखते हैं एक बार कौन कौन से ओर्स दिए हुए हैं। देखिए कैलेमाइन, कैलेमाइन जो होता है that is ZnCO3, ये इसके साथ मैच करेगा। साइडराइट जो है ये आयरन का एक ओर होता है, this is iron carbonate, ferrous carbonate होता है, ये इसके साथ मैच करेगा। देन बड़ा फेमस ओर गेलेना उन्होंने दिया हुआ था। गेलेना जो ओर है that is simply sulphide ore of lead, that is PbS. Next बात कर रहा हूं स्फेलराइट के बारे में। स्फेलराइट जिंक का सल्फाइड ओर होता है, ZnS is going to be the matching. इसी को कई बार जिंक ब्लेंड नाम से भी बुला दिया जाता है। ठीक है, तो आप देखिए इस तरीके का एक मैच द कॉलम का क्वेश्चन उन्होंने पूछा हुआ था और इसके कॉरस्पॉन्डिंग उन्होंने ऑप्शंस बनाए हुए थे। ठीक है, we don't have the exact options क्योंकि ये एक मेमोरी बेस्ड पेपर है। ओके, लेकिन अगर आपको ये सारी मैचिंग्स पता होती तो you could easily select the correct option. ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। Surface chemistry chapter class twelfth physical chemistry में से ये वाला क्वेश्चन लिया गया है। देखिए उन्होंने दो स्टेटमेंट दिए हुए थे। एक स्टेटमेंट उन्होंने दिया हुआ है O oblique W, that is actually oil in water type emulsion. वो बोल रहे हैं oil in water type emulsion एक अनस्टेबल इमल्जन होता है। देखिए सारे के सारे इमल्जन्स, इमल्जन्स नॉर्मली दो प्रकार के होते हैं, एक होता है ऑयल इन वाटर टाइप, एक होता है वाटर इन ऑयल टाइप। दोनों ही अनस्टेबल नेचर के होते हैं। तो इन्होंने इस वाले को अनस्टेबल बोला है, तो बताइए पहला स्टेटमेंट तो कैसा हो गया, सही स्टेटमेंट निकल कर आ गया। अब बात करते हैं दूसरे स्टेटमेंट के बारे में। ठीक है, दूसरे स्टेटमेंट में उन्होंने बोला है excess of electrolytes are added for stability. ठीक है, अब देखिए अगर आप एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रोलाइट डाल देंगे तो, तो हम देखते हैं इसके कारण क्या हो जाता है। तो I am simply saying that this leads to coagulation. और अगर इसके कारण क्या हो रहा है, कोगुलेशन होकर आ रहा है, तो हम बोलेंगे स्टेबिलिटी बढ़ेगी नहीं, स्टेबिलिटी तो क्या होगी, घट जाएगी। जबकि हमसे तो बोल रहे हैं कि हम स्टेबिलिटी के लिए इसको मिला रहे हैं, तो ये गलत स्टेटमेंट निकल कर आ जाएगा। पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा स्टेटमेंट गलत है। इस टाइप के ऑप्शंस दिए हुए थे, जैसे first statement is true, second statement is false, first statement is true, second statement is true, इस तरीके से ऑप्शंस बनाए हुए थे। तो first statement true, second statement false निकल कर आएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। बी टू एच सिक्स के ऊपर बेस सवाल था। ओके, क्लास इलेवेंथ के अंदर इनऑर्गेनिक Chemistry में जो पी ब्लॉक चैप्टर दिया हुआ है उसके अंदर एक कंपाउंड है दैट इज B2H6, बड़ा फेमस कंपाउंड है डाइबोरेन। इसके बारे में चार पांच इंफॉर्मेशंस दी हुई थी और हमको बताना था सही स्टेटमेंट कौन सा निकल कर आएगा। ठीक है, चलिए देखिए पहला स्टेटमेंट या पहला इंफॉर्मेशन इसके बारे में दी हुई है, ये लुईस एसिड होता है। ओके, इफ यू रिमेंबर तो B2H6 के अंदर बनाना बॉन्डिंग होती है, इसके अंदर कौन सी बॉन्डिंग होती है? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बॉन्डिंग होती है। अब देखिए अगर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बॉन्डिंग है इसका मतलब हम बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉन की तो कमी है, और अगर इलेक्ट्रॉन की कमी है तो ये लोन पेयर एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी रखेगा, और अगर ये लोन पेयर एक्सेप्ट करेगा तो it should behave like a Lewis acid. पहला स्टेटमेंट तो सही आ रहा है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट स्टेटमेंट में इन्होंने बोला हुआ है it contains four three centred two electron bonds. ठीक है, बेसिकली इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है एक बार मैं आपके लिए ड्रॉ कर देता हूं। यहां पे ये देखिए बोरोन के साथ कुछ हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं इस तरीके से, ये नॉर्मल कोवालेंट बॉन्ड्स है, दो सेंटर्ड दो इलेक्ट्रॉन वाले बॉन्ड्स। ठीक है, लेकिन यहां अगर हम बात करें तो क्या सिचुएशन आ जाती है वो देखिए, दो हाइड्रोजन ब्रिज रूप में जुड़े हुए होंगे, these are the bridge bonds. ये जो ब्रिज बॉन्ड्स होते हैं इन्हीं को थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स बोलते हैं। तो बताइए three centre two electron bond एक तो ऊपर हो गया, एक नीचे होकर आ गया, इसीलिए हम बोल सकते हैं यहां इन्होंने बोला है चार बॉन्ड होंगे थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन वाले, जबकि मैं तो कह रहा हूं सिर्फ दो ही बॉन्ड्स होंगे थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन वाले। और अगर ऐसा है तो ये वाला स्टेटमेंट गलत निकल कर आ जाएगा, आपको समझ में आना चाहिए यहां फोर नहीं आएगा, इसकी जगह क्या आना चाहिए था, टू आना चाहिए था, तब जाके ये वाला स्टेटमेंट सही होता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्टेटमेंट के ऊपर चलते हैं। ये हमसे बोल रहे हैं all BH bond lengths are equivalent. ऐसा नहीं देखा जाता है। हम देखते हैं यहां पे अपने पास जो टर्मिनल वाली बॉन्ड लेंथ आ रही होती है, देखिए क्या लिख रहा हूं यहां पे, टर्मिनल वाली जो बॉन्ड लेंथ होती है वो छोटी होती है और जो ब्रिज्ड वाली बॉन्ड लेंथ होती है वो बड़ी निकल कर आती है। इसका मतलब सारे के सारे बीएच बॉन्ड लेंथ आइडेंटिकल नहीं है, इसीलिए ये वाला स्टेटमेंट भी गलत होकर आ जाएगा। फर्दर नेक्स्ट स्टेटमेंट के ऊपर चलते हैं। इन्होंने कहा है it can be prepared by the reaction of BF3 and NaBH4। Basically एक सिंपल सी बात है कि अगर आप BF3 के साथ में कोई सा भी हाइड्राइड मिक्स कर देते हैं तो हम देखते हैं B2H6 बनकर आ जाता है। कई सारे हाइड्राइड्स हो सकते हैं, जैसे एक हाइड्राइड इन्होंने ये दिया हुआ है, अगर आप यहां पे LiAlH4 ले लें, ये भी एक मेटल हाइड्राइड है, ये भी क्या फॉर्म कर देगा, B2H6 फॉर्म कर देगा। तो बेसिकली BF3 के साथ में आप कोई भी मेटल हाइड्राइड ले लें, उससे क्या हो जाने वाला है, B2H6 बन जाने वाला है। ये स्टेटमेंट सही स्टेटमेंट है।
लास्ट स्टेटमेंट में इन्होंने बोला हुआ है इट इज प्लेनर। अब देखिए यहां पे थोड़ी सी प्रॉब्लम है। अगर हम यहां पे बोरोन की हाइब्रिडाइजेशन को देखते हैं तो वो आती है sp3। अब देखिए sp3 में तो आपको पता है अरेंजमेंट शुड बी टेट्राहेड्रल, और अगर टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट होगा तो हम ऐसा देख सकते हैं कि सारे एटम्स तो डेफिनेटली सेम प्लेन में लाए नहीं करेंगे। इनफैक्ट अगर हम यहां पे ज्यादा से ज्यादा एटम्स की सेम प्लेन में बात करें तो हम देखते हैं ये जो ब्रिज एटम्स हैं ये आउट ऑफ द प्लेन होते हैं, ठीक है। बाकी सारे एटम्स को आप क्या कर सकते हैं, बोर्ड के प्लेन में इमेजिन कर सकते हैं। तो अगर इन दो एटम्स को छोड़ दें तो आपको समझ में आ रहा होगा बाकी छह atoms can be imagine in the same plane. इन्होंने तो कहा है पूरा मॉलिक्यूल प्लेनर होना चाहिए, तो ऐसा तो नहीं हो सकता। दोनों ब्रिज बॉन्ड जो हैं they can not lie in the same plane with the remaining atoms, इसीलिए ये वाला स्टेटमेंट गलत होकर आ जाएगा। अब देखिए इसी के कॉरेस्पॉन्डिंग अगर हम देखें तो ए और डी स्टेटमेंट सही है। ऐसा कौन से ऑप्शन में दिया हुआ है? फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है। This should be the correct answer of the question. ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। एक बार आपको सॉलिड स्टेट चैप्टर से एक क्वेश्चन दिया हुआ है। देखिए क्या बोला हुआ है, आपसे बोला हुआ है एक्स एक एलिमेंट है जो एचसीपी स्ट्रक्चर बना रहा है, वाई क्या कर रहा है, उस स्ट्रक्चर के अंदर two third of the tetrahedral voids को ऑक्यूपाई कर रहा है। ठीक है, फिर आपसे यह पूछा हुआ है कि जो कंपाउंड बनकर आएगा इन दोनों एलिमेंट्स के कॉम्बिनेशन से, उसके अंदर आपको बताना है कि मोल परसेंटेज ऑफ एक्स कितनी आएगी। ठीक है, चलिए पहले फॉर्मूला बनाते हैं, फिर उसके बाद मोल परसेंटेज कैलकुलेट करेंगे। फॉर्मूला कैसे लिखा जा सकता है ये देखिए अपने पास में, I am simply saying X है, एचसीपी के अंदर हमें पता है पर यूनिट सेल छह एटम्स होते हैं, तो वो लिख दिया गया है, देखिए संख्या। ठीक है, देन टेट्राहेड्रल वॉइड्स की जो संख्या होती है हम जानते हैं दैट टेट्राहेड्रल वॉइड्स आर, पहले तो इन्होंने देखिए क्या बोला हुआ है अपने को क्वेश्चन के अंदर, इन्होंने ये बोला हुआ है यहां पे हमारे लिए कि two third of the tetrahedral voids are getting occupied. अब देखिए टू थर्ड हो गया, और टेट्राहेड्रल वॉइड्स की जो संख्या होती है वो एटम्स की संख्या की दुगनी होती है। अब देखिए एटम्स की संख्या कितनी है, छह, तो टेट्राहेड्रल वॉइड्स कितने हो जाएंगे, बारह। यहां पे आप देख सकते हैं, देखिए उसी के कॉरस्पॉन्डिंग अगर आप सिंपलेस्ट रेशियो लेके फॉर्मूला निकालेंगे तो वो फॉर्मूला आ जाएगा एक्स थ्री वाई फोर के बराबर। अब मुझसे पूछा हुआ है आप इस फॉर्मूले के हिसाब से एक्स की मोल परसेंटेज निकाल दें। कैसे निकाला जा सकता है? सिंपल सी बात है, एक्स के एटम्स की कितनी संख्या है बताइए, तीन, तीन संख्या हो गई। टोटल एटम्स की कितनी संख्या है, तीन और चार सात, थ्री बाय सेवन इंटू हंड्रेड कर देंगे। सॉल्व करने पे जो वैल्यू आती है that comes out to be forty two point eight five percent. अगर हमको यहां पे राउंड ऑफ करने के लिए बोला हुआ है, ऐसा क्वेश्चन में दिया हुआ था कि आप नियरेस्ट इंटीजर के रूप में राउंड ऑफ कर दें, तो what is going to be the correct answer, 43 is going to be the correct answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल के ऊपर चलते हैं। ये सवाल जो है ये एस ब्लॉक चैप्टर जो है क्लास इलेवेंथ इनऑर्गेनिक Chemistry वहां से लिया गया था। हमें Li और Mg से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए, हमें बताना था कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, देखिए बेसिकली आपको पता होगा ये वाली बात कि लिथियम और मैग्नीशियम में डायगोनल रिलेशनशिप होती है, they are diagonally related with each other. अगर ऐसा है तो what I am simply saying is उसी से रिलेटेड एनसीईआरटी से प्योर बेस्ड क्वेश्चन ये लिया गया था। देखते हैं क्या क्या स्टेटमेंट इन्होंने बोले हुए। देखिए इन्होंने बोला है पहली चीज तो LiCl MgCl2 both are soluble in ethanol. हम देखते हैं दोनों के अंदर अच्छा खासा कोवेलेंट कैरेक्टर होता है। आपको पता होगा यहां पे लिथियम प्लस के बारे में तो हम बोल ही देते हैं कि फयांस रूल लग जाएगा, इसके कारण इसमें कोवेलेंट कैरेक्टर आ जाएगा, और अगर कोवेलेंट कैरेक्टर है तो ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में सोल्यूबल होकर आ जाएगा। वही चीज आपको यहां पे देखने को मिल रही है। दोनों के अंदर ही ऐसी कैरेक्टरिस्टिक देखी जाती है कि they are somewhat covalent in nature, और अगर कोवेलेंट नेचर है तो फिर ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में सोल्यूबल हो जाएंगे। तो ये वाला स्टेटमेंट देखिए कैसा निकल कर आ रहा है, ट्रू स्टेटमेंट निकल कर आ रहा है। चलिए नेक्स्ट स्टेटमेंट की बात करते हैं। इन्होंने बोला है oxides of Li2O and MgO combine with excess O2 to form super oxides. ये गलत बात हो जाएगी। देखिए लिथियम और मैग्नीशियम जो हैं ये दोनों ही आयर आगे हायर लेवल के ऑक्साइड्स जैसे सुपर ऑक्साइड्स नहीं फॉर्म कर रहे होते हैं। ठीक है, एनसीईआरटी के अंदर जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है वो यहां पे लिखा हुआ है डू नॉट कंबाइन। उन्होंने स्टेटमेंट को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया था और उन्होंने क्या हटा दिया है, डू नॉट लिखा हुआ हटा दिया है। तो अगर डू नॉट होता तो ये स्टेटमेंट सही होता, लेकिन अभी तो ये स्टेटमेंट गलत है। This is going to be the answer. ठीक है, चलिए लास्ट स्टेटमेंट देखते हैं। इन्होंने बोला हुआ है LiF कंपैरेटिवली काफी कम सोल्यूबल होता है। हाँ, ये वाली बात सही है। ऐसा क्यों? बिकॉज हम देखते हैं LiF के अंदर, ओके, देखिए कैटायन की साइज काफी कम है, एनायन की साइज काफी कम है। इन दोनों के कारण हम देखते हैं lattice energy of the compound जो है वो काफी ज्यादा आ जाती है। और बताइए अगर लैटिस एनर्जी बहुत ज्यादा है मतलब इस कंपाउंड को आसानी से आयंस में ब्रेक नहीं किया जा सकता, और अगर ये आसानी से ब्रेक नहीं होगा तो ये डिसॉल्व होने की भी कम टेंडेंसी रखेगा। और ये इन्होंने क्वेश्चन में बोला हुआ है it is much less soluble. तो ये कैसा स्टेटमेंट निकल कर आ रहा है, सही स्टेटमेंट निकल कर आ रहा है। तो I will simply say that this statement should be true. इस क्वेश्चन के अंदर कुछ और स्टेटमेंट भी दिए हुए थे, बट मेमोरी बेस पे हम इतने ही स्टेटमेंट्स को कलेक्ट कर पाए हैं। Okay, thank you.